कि सब्सक्राइब कीजिए इडियो लॉजिकल को और बेल आइकन दबाएए लेटिस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आज हम आपके लिए लाए हैं इंगलिश का कोशन पेपर क्लास 11 का जो कि आप देख सकते हैं हाफील एकजाम से लिया गया है यह कोशन पेपर और बिल्कुल लेटेस्ट है टाइम इसमें थ्री आवर के देर रखा है और साथ साथ में जो मैक्सिम्म मांक्स हैं वह टूटल मां मास का पेपर है पूरा तो इसमें मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आपके स्कूल में आपके इंसिट्विशन में किस तरीके से कोशन पूछे आ सकते हैं किस पैटन के हिसाब से यह जो कुशन से वह आ सकते हैं और आपके लिए बहुत ज्यादे इंपॉर्टेंट है क कि आप इस कोशन पेपर को प्रैक्टिस भी करें साथ-साथ मैं आपको थोड़ा इसे उपर करके दिखा देता हूं जी सकते हैं कि सबसे पहले आपको पैसेज दे रखा है उससे पहले आपको जो इंस्ट्रक्शन्स हैं वह बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट आपको पढ़ने के लिए तो यहां पर देखिए जो भी इंस्ट्रक्शन दे रखिए और सबसे पहले आप क्वालिटी भढ़ा लीजिए अपने वीडियो की तागि आपको बिल्कुत साव दिखे और आप असानी से इसके नेक्स पीज पे आपको कोशन मिलेंगे जी के साथ मैं फ्रेंस आपको दिखाते जा रहा हूं आप आराम से देख सकते हैं यहां पर और यहां पर यह थरीम तक जनी की जोरी थरी तक वह जो पहला पाट है होता है फिर उसके बाद यहां पर जो second passage आपको दे रखा है लेकिन वह आप इसवाले passage में आप से कॉशन नहीं पूछे आएंगे इस्वाले passage में आपको सिर्फ और सिर्फ आपको पता ही होगा की नोट राइटिंग और समरी वगेरा आती है तो इस पैसेज से आपको उसी के बारे में पूछा जाएगा इसलिए यहाँ पे जो second number question है इसके नीचे आप दिशकते हैं passage मैं पहले आपको दिखा जाता हूँ यह पूरा passage है और यह जो question है जो पहला उपर वाला है जिसमें आपको बताया गया है कि आप नोट त्यार के जिए आर्टिकल के लिए जिसमें आपको five abbreviation यानि five short form भी यूज करनी है जिसके आपको पांच marks मिलेंगे second question है इसमें आपको summary प्रिपेर करनी है जो कि 80 words से ज्यादा नहीं होनी चाहिए जिसके लिए आपको three marks मिलेंगे तो यह आप देश सकते है अब पोस्ट करके बेराम से देख सकते हैं इसमें आपको note और summary बनाना है काफी easy है इसमें marks आपको obtain करना section B में आपसे writing and skill and grammar से category में आपसे question पूछे गया है जो की पूरा total हम करें तो 30 marks का section है यह बनता इसमें B1 आपको सबसे पहले एक question है और इसके नीचे भी और में एक internal option में एक question प्रवाड कर रखा है आपको इसमें जो पहला question है जिसमें आपको just notice त्यार करनी है notice draft करनी है जिसके बारे में आपको बता रखा है कि आपका school एक trip organize कर रहा है class 11 के बच्चों के लिए उसी के साथ internal option में एक poster भी त्यार करनी के लिए आगया तो आप चाहे notice करिए चाहे poster करिए आपकी मर्जी दोने के लिए आपको 4 marks दिये जाएंगे बीटू की बात करें तो यहां पर देखिए एक classified advertisement दिक्यार करनी है जो कि आपने news program में देखा होगा और साथ साथ में आपको बताया भी गिया होगा हो सकता है कि classified advertisement कैसे हम लिख सकते हैं इसके लिए आपको 6 marks दिये जाएंगे जो कि 50 वट तक की होना चाहिए भी तरी की बात करें तो यहां पर आपको एक letter लिखना है जैसे आपने 10th class में लिखाता है एक बार आपको याद ही होगा कि जब यहां कोई बुक करते थे complaint letter, letter to the editor तो इसी के साब से लिकने यहां पर formal informant से category में आया है और बात करें formal कि तो यहां पर आपको कुछ इस question के अनुशार आपको कुछ books रतना सागर publication से book करनी है गगन public school से तो इस तरीके से example देख के आपको समझाये गया है जिसमें आपको 100 वट से ज़्यादा यह नहीं होना चाहिए letter और 6 mask का होना चाहिए जिके साथ यहां पर आपको एक internal option के साथ एक report त्यार करने के लिए बोली है जो कि 100 से 120 वट के बीच में होनी चाहिए जो कि 6 mask के आपको इसके लिए number मिलेंगे before की बात करें तो यह देखिए आपको article लिखने के लिए बोला है जिसमें पूरा आपका इसके तरीके से आपको इसके पूरे के ओपर टॉपिक के ओपर आपको आर्टिकल लिखना है कि टेकनोलजी एंड इस इंपक्राइब यह आपको टाइटल दे रहा है इसके बारे में आपको जो फॉर्म आपको लगता है कि यह फॉर्म इस फॉर्म हो सकती है इसमें तो फिर इसके बाद यह देखिए यहां पर वह लाइन खतम होती है इसको इसके नीचे जस्ट बीशिक्स कोशन स्टार्ट होगा जो कि आप नाइंथ खिलास से इस टाइप की कोशन करते आ रहे हैं आपको पता ही होगा एडिटिंग ओमीशन तो इसमें भी यह काफी असान आपके लिए बनी गया होगा क्योंकि आपने कई तीन दो साल से आप प्रैक्टिस कर रहे हैं चीज़ की तो इंकरेक्ट करेक्ट आपको यहां पर पढ़ना है और जैस्ट आपको जो इंकरेक्ट है इंकरेक्ट लिख और उसे करेक्ट करके अगले कॉलम में उसे लिखना है फिर उसको नेक्स सेक्षंट हो जाता है सक्षंट सी जिसका केटिगरी रखी लिटरेचर का इसमें आपको तीस मार्स का पूरे टॉटल मांक्स बंते हैं इसमें सबसे पहले आठीसी आता यानिकि हौन बिल से उस हौन बिल से पोट्री ले गई है वहां पर कुछ इसके जो एक्स्ट्रेक्ट है यानि कि कुछ पैरग्राफ वहां पर दिये गए हैं उसे लेटेड आपको जो कोशन पूछे गए हैं वहां सर दिना है पहले जो है वहां रिमनेंट टॉप से पूछा गया है पर उसके बाद वोईस ऑफ दरें से आपको कोशन पूछे गए हैं चलिए अगले पर चलते हैं यहां पर आप पोस्ट करके इसक्रीन शॉट भी ले सकते हैं यहां पर यह जो कोशन हैं सी बन का वो खतम होता है और इसके नीचे जो कोशन से सी टू में आप बात करें तो में आपके लिट्रेचर से वह हैं इसमें आप ऑप्शन दे रखें फाइफ कोशन के यहां पर टूटल सिस कोशन यांनि आप प्वाइफ कोई भी पिक अप कर सकते हैं तो सबस्क्राइब करें तो सी थिए में आपको कोई एक उठाना है इन दोनों में से इंटर्न आप्शन दे दे सकते हैं किस तरीके से आपको किसे आप से आपको लिखना है सी फोर में बताएं तो यहां पर देखिए यहां पर इंटर्न आप्शन दे रखा है को यह करना है जिसके लिए आपको छे मांक दिये जाएंगे दोनों में ही आपको एक तरीके से क्याश्य लिखना है एक में से में आपको गयरोगी ले Ann tripe के पारी में लिखना में दूसरे में आपको मिस्जिस डयूलीहन के बारे में लिखना जो जो की सब तक होना चाहिए मिलाऍज लार्श कोशन मयरे और यहां पर आपको एक और राशब कोशन वाले के एक्स्प्रेंट करने वाले यहां पूचा गया कि कौन कौन दे थ्री फियसेस रिलेशन्शिप हैं जो खुश्वान सिंग ये पहला कोशन भी था आपका हॉन बिल का लेकिन वो ब्रीफली था इसमें आपको उसको एक्स्प्रेंट कर देना है फिर इसक बाद आपको यहां बत तो फैंस कैसे लगी ये इंगलिश की वीडियो कमेंट करको जूरू बताएं इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जैहिन जैवारा